इस वीडियो में हम माध्यिका यानी कि Median, शीर्षलंब यानी कि Altitude, लंबसमद्विभाजक यानी कि Perpendicular bisector और कोणसमद्विभाजक यानी कि Angle Bisector, इन चार पॉइंट्स पे हम बात करेंगे। ये जब चार पॉइंट्स वहाँ पे यूज होते हैं जब हम लोग ट्रायंगल्स पढ़ते हैं, वहाँ पे ये चार पॉइंट्स आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। ये जो चार वर्ड्स हैं इनका इन दोनों, इन चारों में डिफरेंस क्या है वो भी हम जानेंगे इस वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं माध्यिका यानी कि Median क्या होती है। Median वो क्या होती है? त्रिभुज की किसी भुजा के मध्य बिंदु, त्रिभुज की किसी भुजा के मध्य यानी मिड पॉइंट को सम्मुख शीर्ष से मिलाने वाली रेखा। यानी कि मान लीजिए हम कोई भी एक साइड ले लें ट्रायंगल की, उसका एक मिड पॉइंट यानी कि जो बिल्कुल बीचों बीच में हो, उसकी जो सम्मुख शीर्ष यानी उसके सामने का जस्ट जो सामने का शीर्ष हो यानी कि ये, उसको और इसको मिलाने वाली जो रेखा होती है यही हमारी क्या कहलाती है, Median यानी कि माध्यिका। यही हमारी क्या हो जाती है, माध्यिका। तो बस आपको ये समझना है कि हम कोई भी चाहे साइड ले लें, चाहे हम ये साइड ले लें, तो इसकी, इसका मिड पॉइंट यहाँ पे लेंगे और उसके जस्ट सामने का जो शीर्ष होगा ये शीर्ष होगा, इसको अगर हम ऐसे मिला दें तो ये वाली लाइन हमारी क्या कहलाएगी, Median कहलाएगी। अगर बात करें इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल में मान लीजिए हम इस पॉइंट की बात करें, इस साइड का यहाँ पे ये मिड पॉइंट होगा, इस मिड पॉइंट का इसका जस्ट सामने का जो शीर्ष होगा ये हमारा ये वर्टेक्स होगा, इसको अगर हम मिला दें तो ये लाइन हमारी क्या कहलाएगी, माध्यिका कहलाएगी। तो माध्यिका बस आपको ये समझना है कि किसी भी साइड के मिड पॉइंट को उसके जस्ट सामने वाले का जो शीर्ष होता है उससे मिला दें तो वो लाइन क्या कहलाएगी हमारी, ये लाइन हमारी माध्यिका कहलाएगी। फिर बात करते हैं Altitude यानी कि शीर्षलंब। त्रिभुज के किसी शीर्ष से उसकी सम्मुख भुजा पर खींचा गया लंब यानी परपेंडिकुलर ही शीर्षलंब यानी कि Altitude. जैसे कि नाम से ही पता चलता है शीर्षलंब यानी कि शीर्ष से, यानी कि कोई भी शीर्ष, तीन शीर्ष होते हैं त्रिभुज में, किसी भी शीर्ष से उसके जस्ट सामने, इस शीर्ष के सामने वाली भुजा ये है, इस शीर्ष के सामने वाली भुजा ये है, इस शीर्ष के सामने वाली भुजा ये है, किसी भुजा पे एक लंब खींचा यानी परपेंडिकुलर होना चाहिए। ये जरूरी नहीं कि वो उस साइड को दो बराबर भागों में डिवाइड करे, बस वो उस पर क्या होना चाहिए, परपेंडिकुलर। जैसे मान लीजिए यहाँ से एक परपेंडिकुलर मैंने ऐसे खींच दिया तो ये क्या हो गया हमारा शीर्षलंब हो जाएगा। अगर मैं इसका नाम दे दूँ ए डी, तो ए डी हमारा क्या हो जाएगा, शीर्षलंब। बस ये क्या होगा, यहाँ पे इधर भी 90 और इधर भी 90। बस ये आपको ये ध्यान रखना है, ये जरूरी नहीं कि जितना पार्ट इधर हो उतना पार्ट इधर हो, बस वो क्या है शीर्ष से यहाँ पे परपेंडिकुलर होना चाहिए। अगर मैं बात करूँ इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल का परपेंडिकुलर कहाँ होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर क्या है, इस शीर्ष ये मान लीजिए इस भुजा पे खींचना है, तो इस भुजा परपेंडिकुलर मान लीजिए ऐसे, तो ये परपेंडिकुलर होगा ही नहीं, एक तरफ ज़्यादा एक तरफ कम, 90 डिग्री एंगल दोनों तरफ नहीं बनेंगे। तो इस जो ट्रायंगल का उसका शीर्षलंब कहाँ होगा। अब अगर अगर मैं इस साइड को थोड़ा और आगे बढ़ा लूँ तो यहाँ से बिल्कुल शीर्ष से बिल्कुल 90 डिग्री पे जो लाइन बनेगी वो हमारी बनेगी शीर्षलंब। तो यहाँ से ये लाइन हम परपेंडिकुलर ड्रा कर लेते हैं तो ये हमारा हो जाएगा शीर्षलंब। इसका जो शीर्षलंब आया वो कहाँ आया, बाहर आया, और ये ट्रायंगल तो सिर्फ यहीं तक सीमित है। तो आपको बस ये समझना है जो शीर्षलंब होता है वो शीर्ष से जस्ट सामने वाली भुजा पे बिल्कुल परपेंडिकुलर होता है, भले वो अंदर बने या फिर वो बाहर बने। फिर बात करते हैं लंब समद्विभाजक यानी कि Perpendicular bisector. यानी कि अब देखो यहाँ तक हमने पढ़ा था कि Median इसको जस्ट टू पार्ट्स में डिवाइड करती है, यहाँ पे पढ़ा दो पार्ट्स में ये वाला क्या करता है, शीर्षलंब डिवाइड नहीं करता लेकिन परपेंडिकुलर होता है। और इस वाले में हम क्या पढ़ेंगे, इन दोनों का कॉम्बो, यानी कि इन दोनों को हम अगर मिला दें यानी कि परपेंडिकुलर भी होगा और साथ में इसको दो पार्ट्स में इक्वली बाइसेक्ट भी करेगा, तो वो दोनों का कॉम्बो आ जाता है हमारा लंब समद्विभाजक यानी कि Perpendicular bisector. तो यहाँ से क्या होगा, अगर ये लाइन यहाँ पे ड्रा करी जाती है, कहा जाए कि किसी त्रिभुज में आप यहाँ से मान लीजिए ए से लाइन बी सी पर एक लंब समद्विभाजक खींचिए, तो लंब समद्विभाजक मतलब कि ए से बी सी पे ये 90 डिग्री के साथ साथ क्या करेगा, इसको दो इक्वल पार्ट्स में भी डिवाइड करेगा। बी सी को, बी सी अगर मान लीजिए मैं 8 सेंटीमीटर की है तो ये साथ में कितनी हो जाएगी, ये 4 सेंटीमीटर की और ये भी 4 सेंटीमीटर की, और साथ में इधर भी 90 डिग्री एंगल और इधर भी 90 डिग्री। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होगा, यहाँ पे सिर्फ 90 बनेगा, इसको इक्वली बाइसेक्ट नहीं करेगा। और Median में क्या होता है, यहाँ पे 90 डिग्री या कितना बने ये कोई डिफिनिट नहीं होता है, कोई कितना भी एंगल बन सकता है, 60, 120, कोई भी 90 90 कुछ भी बन सकता है। लेकिन मेन जो फोकस करने वाली बात अगर यहाँ पे होती है, यहाँ पे अगर 8 सेंटीमीटर है तो ये भी यहाँ पे 4 4 कर देती है, जो Median लाइन होती है वो दोनों को इक्वली बाइसेक्ट कर देती है। लेकिन यहाँ पे कितना एंगल बनेगा ये कोई डेफिनेट नहीं होता है। फिर मैं बात करूँ कोण समद्विभाजक, त्रिभुज के किसी कोण को दो समान कोणों में विभाजित करने वाला रेखाखंड कोण समद्विभाजक होता है। यानी कि ट्रायंगल का कोई भी आप एंगल ले लीजिए, चाहे ये एंगल ले लीजिए, चाहे बी, चाहे ये सी, किसी भी एंगल को अगर उसको मान लीजिए यहाँ पे मान लीजिए दिया हुआ है 80 डिग्री, 80 डिग्री एंगल है ये वाला, इसको अगर कोई लाइन कहा जाए कि ए से कोण समद्विभाजक कीजिए, ए से कोण समद्विभाजक मान लीजिए ए डी खींचिए, तो जो ए डी होगी वो कोण समद्विभाजक होगी, यानी कि 80 को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगी, तो इधर भी 40 डिग्री और इधर भी 40 डिग्री, ठीक है। तो बस अगर आपसे कहा जाए कि कोण समद्विभाजक खींचे तो यानी कि वो जिस कोण को कहा जा रहा है उसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा, यानी दो एंगल सेम बन जाएंगे, ठीक है। यहाँ 40 40 अगर मान लीजिए यहाँ पे होता 120 डिग्री, तो अगर यहाँ से बी से कोण समद्विभाजक खींचा जाता तो वो हो जाए एक तरफ 60 और एक तरफ 60। उधर किसी भी पॉइंट्स पे, मिड पॉइंट्स पे नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता, बस कोण समद्विभाजक कोण को दो बराबर भागों में विभाजित करता है। तो I hope.